हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो निशाम अधोरीमा चैनल आज हम बनाएंगे आम पन्ना की जटपट रेसिपी गर्मियों का सीजन चल रहा है और आम का सीजन है ये बच्चे हरूर डिमान करते हैं ममा आज कुछ नया बनाईए तो चलिए आज हम ऐसा ही कुछ नए डिश बनाते है आम पना जो कि बच्चों को बहुत पसंद आएगा और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है बहुत कम समय में ये बन जाता है तो चलिए इसे बनाते हैं इसके लिए हम ने लिया है एक लिटर पानी एक कप चीनी आप चीनी बढ़ा भी सकते हैं दो कच्चे आम मीडियम साइज के अंद्रा से 20 पूली नाके पत्ते तीय से चार हरी इलाइची कुटी हुई फाफ टीजपून नमक लिया है फाफ टीजपून जीरा पाउडर लिया है चलिए इसे बनाते हैं फटाफण सबसे पहले हमें मैंगो को उबालना है और उसका पल्प निकालना है देखे मैंने उब इसमें मैंगो का पल्प डालेंगे ہیں हमें इसमें चीनी अइड़ करेंगे इसके बाद हम इसमें पते डालेंगे और इसे अच्छे से पीस लेंगे देखिए अभी अच्छे से पिस चुका है अभी हम इसे एक भूल में निकाल लेंगे और इसमें बारे बारी से सारे मसाले आइड करेंगे सबसे पहले हम इसमें पानी आइड करेंगे हमें इसमें कब से नापकर चार कब पानी डालना है मतलब एक लिटर पानी हम इसमें पुरा डालेंगे, डाल दिया है हमने एक लिटर पानी, अभी हम इसमें पिलाइची पॉडर डालेंगे, नमक डाल देंगे हम इसमें और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, इसके बाद इसमें जीरा पॉडर डालेंगे, अभी हम इसमें पुद के ग्लास में लिए हैं इसमें आइस क्यूब्स डाले हैं और उपर उद्धीना से इसे गार्णिश किया है बहुत ही स्वाधिस्टा आम पना बनकर चट्पट रेगी हो गया गर्मियों में लू से बचने का यह पुराना नुस्खा है इसे जरूर ट्राइ कीजिए अगर आपक को मेरे नए वीडियो की जानकारी सबसे पहले मिल सके तब तक के लिए नए वीडियो में नए रेसिपे के साथ फिर मिलेंगे नमस्ते